हेलो जी नमस्कार, Chhattisgarh Rojgar News के एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए एक और नई भर्ती की नोटिफिकेशन लेकर के आ गए हैं। ये जो नोटिफिकेशन है अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम की भर्ती के लिए जो है जारी किया गया है। ये जो भर्ती होगी defence research and development organisation, जिसे शॉर्ट फॉर्म में हम DRDO के नाम से जानते हैं, इसके अंतर्गत अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम में जो है भर्तियां निकाली गई हैं। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे DRDO के अंतर्गत निकाली गई अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम की भर्ती की प्रक्रिया के बारे में। बता दें ये जो भर्ती है किसी तरह की सरकारी नौकरी या फिर प्राइवेट नौकरी नहीं है। अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के तहत जो है यहाँ पर एक वर्ष के लिए विभिन्न तरह के ट्रेड में जो है यहाँ पर अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के अंतर्गत भर्तियाँ की जाएंगी और इस भर्ती में ऑल ओवर इंडिया के मेल और फीमेल दोनों तरह के कैंडिडेट जो हैं ऑनलाइन के माध्यम से अप्लाई जो है यहाँ पर कर पाएंगे। DRDO, जिसे defence research and development organisation के तौर पर भी जो है जाना जाता है, इसके अंतर्गत दो अलग अलग कैटेगरी में जो है यहाँ पर अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के अंतर्गत भर्तियाँ की जाएंगी। सबसे पहली जो कैटेगरी रखी गई है ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप वालों के लिए जो है रखी गई है, जिसमें बी और बी टेक वाले जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अलग अलग जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखे गए हैं और इसमें बता दें कि बीएससी केमिस्ट्री वाले और बीएससी फिजिक्स वाले भी जो है अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए टोटल 30 सीट यहाँ पर रखे गए हैं, यानी कि 30 पदों पर जो है भर्तियाँ की जाएंगी और इसमें बारह हज़ार रुपये का प्रति माह जो है आपको स्टाइपन जो है देखने को मिलेगा। वहीं टेक्नीशियन के लिए भी जो है यानी कि डिप्लोमा वालों के लिए भी जो यहाँ पर रखा गया है। डिप्लोमा वालों के लिए टोटल जो है यहाँ पर 11 सीट रखे गए हैं, यानी कि 11 पदों पर डिप्लोमा वाले के लिए जो है यहाँ पर भर्तियाँ की जाएंगी, जिसमें mechanical engineer, chemical engineer, electrical engineer, electronics engineer, computer science engineer के तौर पर जो है आप अप्लाई कर पाएंगे यहाँ पर। और डिप्लोमा वालों को दस हज़ार रुपये का प्रति माह स्टाइपन जो है देखने को यहाँ पर मिलेगा। इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन के माध्यम से जो है आवेदन प्रस्तुत करना होगा। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए जो है यहाँ पर इनकी जो ऑफिशियल ईमेल आईडी है वो जो है बताई गई है। तो ईमेल आईडी पर जो है आपको अपना जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह है उसको पीडीएफ फॉर्मेट में बना करके जो है आपको आवेदन प्रस्तुत यहाँ पर करना होगा। आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 30 अप्रैल 2024 तक की जो है यहाँ पर रखी गई है। और इस भर्ती में बात करें चयन की प्रक्रिया के बारे में तो इंटरव्यू जो है यहाँ पर लिए जाएंगे और इंटरव्यू के आधार पर मेरिट सूची बनाई जाएगी और उसी के आधार पर जो है अभ्यर्थियों का चयन यहाँ पर किया जाएगा। वन ईयर का अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के तहत जो है यहाँ पर भर्तियाँ जो है यहाँ पर की जा रही हैं। और अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के अंतर्गत जो है आपको रहने के लिए हॉस्टल वगैरह की सुविधा और आने जाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा जो है उपलब्ध नहीं कराई जाएगी, उस संबंध में जो है यहाँ पर जानकारी दिया गया है। तो आपको अपने खर्च में जो है यहाँ पर रहना पड़ेगा और अपने खर्च में जो है यहाँ पर आना जाना यानी कि और जो भी ट्रैवलिंग वगैरह है वो जो है करना पड़ेगा, उस संबंध में जानकारी दी गई है। साथ ही साथ जो भी अभ्यर्थी अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम में जो है आवेदन प्रस्तुत करना चाहेंगे उनके लिए आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में जो है यहाँ पर बताया गया है। इस आवेदन पत्र के प्रारूप को जो भी जानकारी मांगी गई है, इसमें जो भी जानकारी पूछा गया है उसको अच्छे से भर करके जो है आप इसके लिए अप्लाई जो है कर पाएंगे। अप्लाई करने के लिए आपको इनकी ऑफिशियल जो है यहाँ पर ईमेल आईडी बताई गई है, इसी ईमेल आईडी के माध्यम से जो है आपको आवेदन जो है प्रस्तुत करना होगा। आवेदन करने के लिए बता दें यहाँ पर जिन अभ्यर्थियों का national apprenticeship training programme scheme के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन नहीं है, यानी कि नेट्स के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन नहीं है, वे जो है अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम के अंतर्गत अभ्यर्थियों का जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है, वे ही अभ्यर्थी जो है इस भर्ती में आवेदन जो है प्रस्तुत यहाँ पर कर पाएंगे। दो अलग अलग कैटेगरी में अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के तहत जो है DRDO में जो है भर्तियाँ निकाली गई हैं। ग्रेजुएट अप्रेंटिस वालों के लिए 30 पदों पर भर्ती होगी, वहीं डिप्लोमा वालों के लिए 11 पदों पर जो है भर्ती यहाँ की जाएंगी।